दोस्तों अगर आप भी कंप्यूटर डाटा ऑपरेटर की जॉब करना चाहते हो तो आपको बेसिक कंप्यूटर कोर्स में माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को सीखना बहुत ही जरूरी होता है। तो आज की इस वीडियो में हम एक्सेल के कुछ शुरुआती फॉर्मूले और बेसिक फॉर्मूले के बारे में हम बात करेंगे, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में हम जोड़ का फॉर्मूला किस प्रकार लगाते हैं, घटाव करने का, गुणा करने का, भाग करने का और परसेंटेज का फॉर्मूला किस प्रकार हम यूज करते हैं, कौन सी कमांड हम यूज करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो सारी प्रैक्टिकली रहने वाली है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर एंड तक कंप्लीट जरूर देखना, क्योंकि ये आज की जो वीडियो है एक बेसिक कंप्यूटर कोर्स सीखने वाले स्टूडेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और नॉलेजेबल रहने वाली है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, ताकि हमारी आने वाली हर नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले हम सीखेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में एडिशन यानी कि जोड़ करने का फॉर्मूला हम किस प्रकार यूज कर सकते हैं। अगर हम वर्टिकल और इसकी हॉरिजॉन्टल पोजीशन की बात करें तो हम दोनों तरीके के और अलग अलग तरीके से जोड़ का फॉर्मूला हम किस तरीके से यूज करते हैं, ऑटोमेटिक फॉर्मूला किस तरीके से यूज होता है और हम मैनुअल टाइप करके कौन सी कमांड का यूज करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैंने यहाँ पे कुछ संख्या लिखी है, अब संख्या आपके पास कुछ भी हो सकती है। फॉर प्रैक्टिकल हम यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे कुछ इस तरीके की संख्या यहाँ पर लिख दी है। अब संख्या आपके सामने ज़्यादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है, 2 भी हो सकती है और ये 10,000 भी हो सकती है। जैसे कि मैंने यहाँ पर कुछ इस तरीके की रकम लिखी है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर मैंने देखिए 125 लिखा, तो ये ओनली 125 ही आपको नजर आ रहा है, जबकि हमें चाहिए 125 के लास्ट में आगे आपको 00 भी शो हो तो डेसिमल के बाद में। तो हम इस पूरी रो को सिलेक्ट कर लेंगे, सॉरी इस कॉलम को, और उसके बाद में हम आपको यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा, या तो आप इसमें कोमा का भी यूज कर सकते हो या फिर आप इसमें से ये जो डेसिमल है इसका इंक्रीज का हम यूज कर सकते हैं, या फिर आपको इस जर्नल में जाने के बाद आपको ये ऑप्शन दिखाई देगा नंबर का, तो आप इसमें नंबर को भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं नंबर को सिलेक्ट करूंगा तो आप देख रहे हो जैसे मैंने सेलेक्ट किया तो सभी के लास्ट में डेसिमल के बाद में 00 ऑटोमेटिक ही लग गया। अब बात आती है कि हम इसका टोटल का फॉर्मूला किस तरीके से लगाएंगे और कौन कौन से तरीके से लगाएंगे। तो सबसे पहले हम इस रो की संख्या का बड़ा कर लेते हैं। अब जैसे अब मान लीजिए इसकी संख्या का जो टोटल है वो हमें इस सेल में लगाना है, तो हमारे पास 3-4 तरीके के ऑप्शन होते हैं। पहला ऑप्शन, सबसे पहले आप इन सभी को सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने का तरीका, एक को सिलेक्ट कीजिए और माउस का बटन दबाते हुए आपको नीचे ड्रैग करना है। इस तरीके से ये पूरा कॉलम सेलेक्ट हो जाएगा। और उसके बाद में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑटो सम का, तो आपको सिंपल उनको सेलेक्ट करके और ऑटो सम पर क्लिक कर देना है। जैसे मैंने ऑटो सम पर क्लिक किया तो आप यहाँ पर देख रहे हो इन सभी का टोटल है जो यहाँ पर आ गया।
24,379। तो अब हमें ये कैसे पता चलेगा ये जो संख्या आई है ये हमारी टोटल के साथ आई है या फिर हमने मैनुअल टाइप किया है। तो दोस्तों आप देख रहे हो जैसे कि मैंने 125 पर क्लिक किया तो आपको ये 125 के अंदर भी यहाँ पर भी 125 नजर आ रहा है और यहाँ पर इस फॉर्मूला बार में भी ये 125 ही नजर आ रहा है। अगर हम बात करें इस संख्या की, तो अब ये जो संख्या है, अब ये संख्या आपको यहाँ पर तो 24,389 रुपए की आपको नजर आ रही है और यहाँ पर आपको ये इस फॉर्मूला बार में ये फॉर्मूला नजर आ रहा है। अब फॉर्मूला क्या आ रहा है, बी बराबर सम B2 से लेके B7 तक, यानी कि B2 का मतलब B तो कॉलम हो गया और 2 इसकी रो की संख्या होगी B2, और B2 से लेके हमने जो टोटल लगाया था वो यहाँ तक लगाया था, तो कॉलम B रहेगा और इसकी जो रो संख्या वो 7 रहेगी। तो इसलिए यहाँ पर जो फॉर्मूला टाइप हुआ वो B7 से लेके B2 से लेके B7 का। अगर इसी को अगर हम मैनुअली टाइप करें तो हम टाइप भी कर सकते हैं। सबसे पहले हम बराबर का निशान लगाएंगे, उसके बाद टाइप करेंगे सम SUM और शिफ्ट के साथ हम ब्रैकेट को चालू करेंगे और उसके बाद में हम यहाँ पर भी इसकी संख्या दे सकते हैं कॉलम और रो के साथ में, जैसे कि B2 से लेके B7 तक, या फिर आप सिंपल इस रो के ऊपर आप क्लिक कर दीजिए इस सेल के ऊपर और बाद में आपको शिफ्ट का बटन दबा के रखना है और जो आपको एरो की नजर आ रही है यहाँ पे आपको जो न्यूमेरिक संख्या होती है हमारी लेफ्ट राइट अप डाउन वाली, उसमें से आपको ऊपर वाला यानी कि अप साइड का बटन प्रेस करते हुए यहाँ तक सिलेक्ट कर देना है। जैसे हम सिलेक्ट करेंगे तो आप देख रहे हो यहाँ पे ये फॉर्मूला टाइप हो गया बराबर सम B2 से लेके B7 तक का। एंटर प्रेस करेंगे तो भी ये टोटल यहाँ पर आ जाएगा। अगर हम मैनुअल रूप से इसको लिखें सभी को तो बराबर सम शिफ्ट के साथ ब्रैकेट चालू करेंगे और B2 से लेके अब B2 के बाद हम इसको सेमीकोलन का इस तरीके का ये निशान दबाएंगे, ये वाला B2 से लेके B7 तक। जैसे B7 करेंगे तो आप देख रहे हो यहाँ पर ये जो ऑटोमेटिक हाईलाइट हो गया यहाँ तक की संख्या ये ब्लू कलर में, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक अब ये टोटल लगने वाला है। एंटर प्रेस करेंगे तो इसका टोटल यहाँ पर भी आ जाएगा। अगर यही संख्या अगर आपके पास, जैसे इसको मैंने यहाँ से डिलीट कर दिया, तो ये संख्या आपके पास कुछ इस तरीके की भी हो सकती है, कुछ इस तरीके की भी हो सकती है। इनको भी हम बड़ा कर लेंगे और उसके बाद में इन सभी को हम यहाँ से डेसिमल इनका इंक्रीज कर देंगे 2 के साथ। अब अगर इन सभी का टोटल अगर हमें यहाँ पर लगाना हो जी के कॉलम में, तो हम इसका फॉर्मूला अब किस तरीके से यूज करेंगे। सबसे पहले हम बराबर का निशान दबाएंगे, टाइप करेंगे SUM, shift के साथ हम ब्रैकेट चालू करेंगे, यानी कि जो ऊपर आपकी संख्या जो आ रही है 1 से लेके 0 तक की, और उसमें जो 9 वाला जो ब्रैकेट नजर आ रहा है शिफ्ट के साथ आपको प्रेस करना है तो ये ब्रैकेट ऑन हो जाएगा। और उसके बाद अब हमें यहाँ पर इसकी जो रेंज देनी है, रेंज कहाँ से देनी है बी, अब रेंज आपको यहाँ से देनी है बी आपका जो टोटल है जो बी कॉलम से लेके और एफ कॉलम के अंदर इस रो के संख्या के अंदर आपके पास जितनी भी संख्या लिखी हुई है उसका टोटल लगना चाहिए। तो यानी कि अब हमारा जो रो संख्या है वो 2 ही रहेगी, अब कॉलम संख्या हमारी चेंज हो जाएगी। जैसे कि बी और अब जैसे आप 2 करोगे तो B2 के अंदर मतलब ये संख्या आपकी हाईलाइट हो जाएगी ऑटोमेटिक। अब B2 से लेके आपको लगाना है F2 तक का कॉलम, ये F है और ये 200 रो संख्या आपकी रही है, तो B अब यहाँ पर हम लिखेंगे F2। जैसे हम F2 करेंगे तो आप देख रहे हो यहाँ पर एक्सेल ने इसको ऑटोमेटिक ब्लू कलर से इसको हाईलाइट कर दिया। एंटर प्रेस करेंगे तो इसका टोटल भी 5241 रुपये आ जाएगा। इसकी जगह हम ऑटो सम का भी यूज कर सकते हैं। इसके लिए आपको इन सभी को सेलेक्ट करना है यहाँ से, और ऑटो सम का ये ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो इसका टोटल भी यहाँ पर 5241 रुपये का आ जाएगा। तो इस तरीके से हम प्लस का यानी कि एडिशन का जोड़ करने का फॉर्मूला हम यूज कर सकते हैं। अब आपके पास संख्या अलग अलग भी हो सकती है, जैसे कि इन सभी को हम एक बार यहाँ से हटा देते हैं। जैसे अब आपके पास दो संख्या यहाँ पर लिखी हुई है और उसके बाद में कुछ संख्या आपके पास यहाँ लिखी हुई है और कुछ संख्या आपके पास यहाँ पर भी लिखी हुई है, और इन सभी का टोटल आपको इस जगह लगाना है। तो इस जगह लगाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आप टाइप कर लीजिए बराबर सम, क्योंकि अब इस जगह आप ऑटो सम वाला फॉर्मूला आपका काम नहीं करेगा। ऑटो सम का फॉर्मूला आपका जब भी काम करेगा जब आपके एक ही सीरीज के अंदर संख्या का टोटल लगाना हो तो। और उसके बाद में हम शिफ्ट के साथ ब्रैकेट चालू कर देंगे, इस तरीके से बराबर सम लिखा और ब्रैकेट चालू किया। अब उसके बाद में जहां जहां आपकी जो संख्या आ रही है उनको हम एडिशन करेंगे। जैसे कि आपको दो संख्या तो आपको यहाँ नजर आ रही है, इन दोनों को सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर ये संख्या ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। इसका जो रेंज है B2 और से लेके B3 तक का। फिर हम इसको ये कोमा यूज कर लेंगे और उसके बाद में फिर इन दोनों को फिर सेलेक्ट कर लेंगे, फिर हम कोमा कर लेंगे, फिर इनको भी सेलेक्ट कर लेंगे। एंटर प्रेस करेंगे तो आपके सामने इन सभी का टोटल आपके यहाँ लग जाएगा 11,328 का। एक फॉर्मूला हम और यूज कर सकते हैं टोटल के लिए, जैसे कि हमने यहाँ पे कुछ ये संख्या लिखी हुई है, ये इस तरीके की संख्या हमने लिख दी है। अब हमें टोटल लगाना है, लेकिन हमें फॉर्मूला टाइप नहीं करना है और नहीं हमें ऑटो सम वाले फीचर्स का यूज करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, आपके स्पेस बार के बारे में ALT यानी कि एल्ट का बटन आपको दिखाई दे रहा होगा। एल्ट बटन को दबाते हुए आपको जो प्लस का बटन है बैक स्पेस के पास में उसको यूज करना है। तो जैसे हम इसको यूज करेंगे तो ये फॉर्मूला ऑटोमेटिक टाइप हो जाएगा। आप देख रहे हो बी सम बराबर सम B2 से लेके B6 तक का। एंटर प्रेस करेंगे तो इनका टोटल भी यहाँ पर नजर आपको आएगा। कौन सा फॉर्मूला हमने यूज किया दोबारा हम बताते हैं। इसके लिए आपको एल्ट और अल्ट को बटन दबाते रखे, आप जो बैक स्पेस के बाद में जो प्लस वाला है, जहाँ पे प्लस और बराबर का निशान उस बटन पे जो लिखा हुआ है, आपको जो न्यूमेरिक कीपैड के अंदर है, जो बिल्कुल आपको आपके राइट हैंड साइड के अंदर है बिल्कुल कीबोर्ड पे, उसका प्लस का बटन का यूज नहीं करना आपको। अल्ट के साथ में जहाँ पे प्लस और बराबर का जो निशान लगा हुआ है वो वाला प्लस का आपको यूज करना है। तो उसके साथ में आपका टोटल है जो यहाँ पर लग जाएगा। एंटर प्रेस करेंगे, इसका टोटल आ जाएगा। अब हम यूज करते हैं माइनस का, यानी कि अगर हमें घटाव करना हो किसी संख्या का तो किस तरीके से करते हैं। जैसे कि हमारी संख्या यहाँ पर आ रही है 524 और एक संख्या यहाँ पर लिखी हुई है ओनली चॉइस। इन सभी के रो संख्या हम इक्वल कर लेते हैं। यहाँ पे इसका जो साइज है, अगर इस तरीके से संख्या है तो हम इसको विड्थ ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें से मान लीजिए 524 में से आपको 24 माइनस करना है, या आपको ये बोला जाए भी 24 में से 524 माइनस करना है, कुछ भी हो सकता है। तो फॉर्मूला दोनों के लिए बराबर है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इक्वल का निशान यानी कि बराबर का निशान लगा देना है। और उसके बाद अगर आपको ये बात बोली जाए भी 524 में से 24 माइनस करना है, तो सबसे पहले आपको 524 वाली जो सेल की रेंज है वो सिलेक्ट करनी है। अब इसकी रेंज क्या रहेगी, सबसे पहले आपको कॉलम देखना है, कॉलम कौन सा है, बी। रो संख्या कितनी है इसकी, 2, यानी कि बी तो इसका कॉलम हो गया ये वाला, और उसके बाद में रो संख्या इसकी 2 होगी, यानी कि B2 इसका एड्रेस है। तो हम जैसे हम B2 करेंगे तो आप देख रहे हो इसकी ये ऑटोमेटिक हाईलाइट हो जाएगा। अब हमें 24 माइनस करना है तो हम माइनस का निशान यूज करेंगे, और उसके बाद में हम चाहे तो आप 24 पे क्लिक कर दो या फिर इसकी रेंज टाइप कर दो। जैसे कि इसकी रेंज हो जाएगी, ये तो इसका कॉलम है और 3 नंबर इसकी रो संख्या है, तो आप इसको E3 भी लिख सकते हो, -E3। Enter press करेंगे, ये 500 ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर हम यहाँ से चेंज करते हैं 523 करते हैं तो 499 आ जाएगा। अगर आपको ये बात बोली जाए अभी 24 में से 523 को माइनस करना है तो सेम फॉर्मूला वही यूज हो जाएगा, इक्वल का निशान। सबसे पहले आपको 24 की रेंज दे देनी है, उसके बाद माइनस का निशान दबाना है और उसके बाद में 523 पर आपको क्लिक कर देना है। एंटर प्रेस करेंगे। अब जैसे कि आपको हैज एज नजर आ रहा है, अगर इस तरीके की संख्या अगर आपको नजर आए तो आप इसकी विड्थ संख्या यहाँ से बढ़ा सकते हो। जो कॉलम आपका है, ये ज़्यादातर एरर आने का कारण ये होता है कि आपकी जो ये विड्थ होती है कॉलम की ये कम होती है, जितनी इसकी जरूरत होती है उतना ये विड्थ नहीं हो पाता। चाहे तो आप इस पर डबल क्लिक कर सकते हो या आप इसको मैनुअल रूप से भी कम ज़्यादा कर सकते हो। तो इस तरीके से ये 499 माइनस निशान के साथ आपको शो होगा। तो ये था हमारा घटाव करने का। अब इसी तरीके से अगर हमें गुणा करना हो यानी कि multiply करना हो तो हम किस तरीके से करेंगे, तो कहीं भी टोटल लगाने के लिए आपको बोला जा सकता है, आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए। मान लीजिए यहाँ पे हमने संख्या लिखी है 5 और यहाँ पर हमने संख्या लिख दी है 3 और इसका रिजल्ट हमें यहाँ पर चाहिए वो भी multiply यानी कि गुणा के साथ में। तो अब दोनों में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, चाहे आप 5 को 3 से multiply कर दो या 3 को आप 5 से multiply कर दो, रिजल्ट है जो इक्वल ही आना है। तो आपको सबसे पहले 5 वाली जो रेंज है वो आपको दे देनी है, यानी कि B2 की। उसके बाद में आपको ये स्टार वाला यानी कि गुणा का निशान यूज़ करना है इस तरीके का, और उसके बाद में इस 3 पे क्लिक कर देना है। एंटर प्रेस करेंगे तो इसका रिजल्ट 15 ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर यहाँ पर हम कोई संख्या चेंज करते हैं, जैसे मान लीजिए 3 की जगह हमने 4 कर दिया तो यहाँ पर 20 ऑटोमेटिक हो जाएगा। यानी कि आपने एक बार फॉर्मूला यूज कर दिया तो आपको बारी बारी अगर आपने कोई मेन फिगर अगर आप चेंज करते हो तो आपको फॉर्मूला चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर हम यहाँ पे 10 करते हैं तो आप देख रहे हो 10 को अगर 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 40 ही आएगा। तो इस तरीके से हम मल्टीप्लाई यानी कि गुणे का निशान का हम यूज कर सकते हैं। और इसी तरीके से हम अगर हमें डिवाइड यानी कि भाग करना हो तो किस तरीके से करेंगे। मान लीजिए हमें 10 में से 4 का भाग करना है तो इक्वल का निशान हमें कोई भी फॉर्मूला हमेशा आपका इक्वल से ही स्टार्ट होगा, यानी कि बराबर के निशान से स्टार्ट होगा। तो अगर आपको 10 में से 4 का भाग करना है तो सबसे पहले आपको 10 को सेलेक्ट करना है और उसके बाद में आपको ये इस तरीके का ये भाग वाला निशान आपको यूज करना है। उसके बाद में आपको इस पे 4 पे क्लिक करना है, एंटर प्रेस करेंगे तो ये 2.5 आ जाएगा। अगर आपको ये बोला जाए भी 4 को 10 में भाग करना है तो इक्वल का निशान दबाना है, सबसे पहले आपको 4 पे क्लिक करना है, फिर आपको भाग का निशान दबाना है और उसके बाद में आपको 10 पर क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से ये 0.40 का रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा। इस तरीके से हम डिवाइड यानी कि भाग के फॉर्मूले का भी हम यूज कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं परसेंटेज की भी, परसेंटेज का फॉर्मूला हम किस तरीके से यूज करते हैं। अब मान लीजिए आपके पास कोई संख्या है 540 और ये आपकी है 600, यानी कि अब ये अगर आपको बोला जाए भी कोई भी रिजल्ट है 600 नंबरों का पेपर था जिसमें से आपके 540 नंबर आए हैं, तो आपने कितने परसेंट अंक हासिल किए हैं। तो इसका परसेंटेज का फॉर्मूला इक्वल का निशान दबाएंगे, उसके बाद में भी आपने कितने अंक हासिल किए 540, कितने में से 600 में से, एंटर प्रेस करेंगे तो ये पॉइंट आपको -0 दिखा रहा है। अगर आप ये चाहे भी परसेंटेज के साथ आए तो आप यहाँ पर इसका ये जो परसेंटेज वाला आपको सिंबल दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना होगा। हम जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको दिखा रहा है यहाँ पर ये 90% नंबर आपके आए हैं। अगर यहाँ इसकी संख्या चेंज करते हैं, मान लीजिए 300 है तो यानी कि 600 नंबर का टोटल पेपर था, 300 अंक आपने हासिल किए तो 50% आपने हासिल अंक किया। अगर 600 है और 600 अंक हासिल किए तो आपका ये यहाँ पर 100% जो इसका रिजल्ट आ जाएगा। अगर यहाँ पर मान लीजिए 500 है और आपकी जो संख्या है वो भी 550, 550 में से 500 लिए तो ये 91% के साथ आपको शो होगा। अगर आप लास्ट में डिजिट के साथ देखना चाहते हो तो आप इसका डेसिमल इंक्रीज यहाँ पर कर सकते हो, यानी कि 90.91%। इस तरीके से अगर हम यहाँ पे 140 करते हैं तो 25.45। अब मान लीजिए इसको हम 100 पे लेके देखते हैं, 100 है और 25 है तो मतलब 25% नंबर है, 100 का 25% यानी कि 25, 50 अंक है तो 50%, 75 है तो 75% और 80 है तो 80%। तो इस तरीके से हम इसका परसेंटेज का सिंबल के साथ हम यूज कर सकते हैं। बस इसके लिए आपको यहाँ पर जहाँ पर भी आपको परसेंटेज का रिजल्ट चाहिए उसकी जगह आपको ये परसेंटेज का या फिर आप यहाँ से भी परसेंटेज को सिलेक्ट कर सकते हो।
तो दोस्तों इस तरीके से हमने कुछ आज की वीडियो में बेसिक फॉर्मूले लगाना सीखे हैं। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक देके जरूर जाना। तो दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके नहीं रखा हुआ तो वो भी कर लेना, ताकि हमारी आगे आने वाली हर नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।